इंद्री में गन्ने की 295 रुपे पेमिंट को लेकर किसानों ने भाथ सो शुगर मिल पर रोश व्यक्त किया इसके बाद गन्ना संघर समीती परधान रामपाल चेहल के रितित्व में गन्ना तुलाई बंद कर दिया गया और मिल परशासन के खिलाफ जोड़ार नारेबाजी की गई इस मौके पर काफी संख्या में किसान मुझूद रहे किसानों ने मिल परशासन से गन्ने की पूरी पेमिंट देने की मांग की इस बीच किसानों के बीच नायव तहसीलदार होशियार सिंग वुथाना प्रभारी सुरेंदर सिंग पूलिस बल के साथ पहुँचे और किसानों वो मिल परशासन से बाचित की लेकिन किसानों ने गन्ने की तुलाई शुरू नहीं की जिसको लेकर किसानों में मिल परशासन के खिलाफ भारी रोश है चहन ने कहा कि गुसाए किसानों ने शुकरवार को गन्ने की तुलाई बंद कर दी और काटा बंद कर दिया चेहन ने कहा कि गन्य का बकाया पैसा पूरी पेमिन्ट दी जाए तब जाकर तुलाई की जाएगी इंदे से सरवदाता अमित सरहा की रिपोर्ट गंट रहे हैं आप भी घड़े रहा हुरी है आज गन्य संगर समित्री और सुग्रमील मनेजमेंट की मीटिंग थी यहां यह सुग्रमील बात सों किसानों को कम रेट पर गन्य खरीद रहा और यूपी से कमिशन पर गन्य ले रहा आउट एरिया का गन्य अज जैसे उनके साथ मिल मनेजमेंट के साथ मीटिंग करी हम ना कहीं पूरा रियाना के जितने भी मिला है वह 340 का रेट दे रहे यह तो पिछला रेट है नया सरकार बढ़ा होगी हम तो सोच रहे आगा भी बढ़ा होगी क्योंकि खर्चे बहुत बढ़गे लेवरों के बढ़गे खाद के बढ कर गे लेकिन उन्हें पिछला भी नहीं दिया मारा और दोसौप चानवा की पैमित शूरू कर दी हम ना कई आप अप कम से कम 340 के दो जब सभी मील 340 के दे पूरे रियाने के उन्हें अभी मारे मालिक ने बोले हैं आप 200 चानवा के दो जब तक मेल अमालिक का कोई मेस्ज सब्सक्राइब के अगर दो घंटे कर था अगर डी कर ले हम अपने मालिक से बात कर ले अगर दो घंट अपना कोई मारा समधान कर दिया ठीक है नहीं谢 किसान कोई भी ता रुख अपना सकते हैं कोई अग्ला अंदोलन का रूप बदल सकते हैं, कोई भी कड़ा कड़ा सकते हैं लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें भन्ने बाद